प्रतिपार और मैं सो कर सगे अपनन को प्रतिपार अनंत जनम की भूल को छिन में डारें खरो अनंत जनम की भूल को छिन में डारें खो श्रीकुंज विहारिन लाडली तुम ते सब कच्म मैं तेरी हूँ नागरी, तू मेरी हित्प्रांद मैं तेरी हूँ नागरी, तू मेरी हित्प्रांद जान नभी जो जगतने पर्शों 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 जो वे रहेगी रावरी होई भगत तुमाद ताते तुम सों कहतों एच आपने पाद भूल छुडाओ लाडली समझ देओ भर्शों बूल छुडाओ लाडली समझ देओ भर्शों बाद तिहारी हाथ में तेरी सजीवन पर्शों बाद तिहारे हाथ है तेरी सजीवन पर्शों मेरी लाज लाडली तो ही सब इतिहारे हाथ मेरी लाज लाडली तो ही सब इतिहारे हाथ स्री विहारी दासकों वावन पर्शेण कमलम स्री विहारी दासकों वावन पर्शेण कमलम आचारी चरण संसार आसक जीवों के करपा करके बहुत प्रतार से संधार शिद्धान की करपा करके जब सिद्धान्त समझ में आता है सिद्धान्त का मतलब है पात्र बन जाता है उस सहज क्रम सहव व्यारी व्यारिन स्वामी जी व्यार जी मराज स्री गुर्देश संद्ध फिर रस की भी करपा करके हमको सरप्रकम पात्र बढ़ना है हमको समझना है कि इस मनिस जनम का वास्ति लख्य क्या है आप लोग है सभी बड़भावी हैं करीब करीब सभी प्रंदावन वासी है प्रंदावन वासी पहलोई गता चुके हैं तीन प्रकार के हैं तेन प्रकार कहे ब्रजवासी जनम वास एक उखरे उपासी जनका जनम स्रीधाम ब्रंदावन में हुआ है वो ब्रंदावन वासी हैं और कहीं से आके वो ब्रंदावन वास कर रहे हैं वो ब्रंदावन वासी हैं और जनका जनम भी ब्रंदावन में हैं या कहीं से आके ब्रंदावन वास कर रहे हैं और सबसे बड़े ब्रंदावन वास कर रहे हैं। श्रीव हम ब्रंदावन की विशह में नहीं समझा। स्वामी जी ब्यार जी महराज की लिशह में नहीं समझा। या रजरानी का महत नहीं जानते हैं। रस्कों के पास नहीं बैठते हैं। तो ब्रंदावन वास करना न करना बढ़ा। यथार्त लाव जब है। जब हम संत गुरू आशारियों के चड़ों में बैठके और अपने कल्यान की मारक की बास सुनके हम प्रयात्मितन की चंतन में अपने मन को गयाएंगे। तब ब्रंदावन वास के उपासी। यथार्त में ब्रंदावन वासी कोन है। जो ब्रंदावन की उपासना करते हैं। चाई बाहर भी रहते हैं कोई। और ब्रंदावन जुहदय में जिनकी है। तो समझो ब्रंदावन की। यह तो सबसे बड़ी बाक है कि ब्रंदावन के ही उपासके हैं। और ब्रंदावन के उस उपासना कर्ते हैं और लेकिन फिर दोल के ब्रंदावन की करते हैं और उबहां रहते हुए चंतन मन करते हैं। वह बहुत सौभाद चाहिए। श्री श्वामी रशिक देजु महराज भाग बड़ो ब्रंदावन पायो और ज्यारज कोस्तुर नर्मुन बंचित विद्शन करसे। बड़े भाग्य श्रीधाम ब्रंदावन पायो ज्यारज कोस्तुर नर्मुन बंचित विद्शन करसे। स्वरो नर्व ब्रह्मा जी संकर जी आज आज सब इस रहरानी के लिए लालायत रहे। आप सब पसंद सुनते रहे। कोट जनम साधन करे आवे और तवही वास व्रंदावन पावे। आचयारजन केते हैं कोई अपने मन में ऐसे मत मान लेना कि हम अपने बल से व्रंदावन का बास कर रहे हैं। यह तो तुम्हारे उपको असीन, असीनत करता है। कोट जनम साधन कर्यावे। करोणों जनम के साधन के उपरांद यह व्रंदावन का वासप्राद खुबा है। लेकिन अब ब्रंदावन वास का सोने का डिला तो मिल गिया, सोना तो मिल गिया, लेकिन सोने का महत तो सुन गिया, तो कोटी जनम साधन करियावे, तब ही बास ब्रंदावन पावे, करोणों जनमों के साधन के उपरान स्रीधाम ब्रंदावन का वास मिल गिया, और स्रीधाम जनमों जो भूख है वो ब्रंदावन वास के बास समाप हो जाने जिए उनसी भूख अनंत जनमों से ये भटकरा है संसार शमुंद्र मन्ष मीन नक्रमक्ट जीव बावबंदसी मन बयार प्रेरे शनेवंदबंसी लोव पिंजर लोभी मर्जिया पदारत चार खंखंदसी तैस कसी अरदाष ते जीवबार भः के गई रहे चरण आनंद जीव हुआर शोमी जू पुझक कुण से नमबर नमबर का पड़ है νौर। नवमी नमम्र का पड़ है संसार समुद्र, यानि इस्वामी हर्वाजी नहरा है मुखार बिन से, यह नौमा बड़ है, यह संसार एक समुद्र के शमान है, सादक का प्रस्म हर है, समुद्र में तो संसार समुद्र मनुष मीन नक्र मक्र जीव बहुत बंसी, तो समुद्र में मगर मच्छ है, घड़्याल है, नक्र मगर और मचली है, बड़ी छूटी नानप्रतार के जीव रहते हैं, तो मचली कौन है, तो संसार समुद्र, ये संसार समुद्र है, तो इन मनुष्यों में मच्छी को उपरोगयरी ही, महराज प्रतां लगे, मच्छी संद्र स्भू है, जो संसार में और संसार आ सकती में, और संसार के पिस्यों में ही लीने हैं, जैसे मच्छी पानी को छोड़ना ही नहीं चाती ह उसी प्रकार ये संसार के दीन हीन बने हुए संसार के डिशे में ही मस्त है इसमजी को निकलने की चिनताई नहीं है उसी में रहती है उसी प्रकार ये संसार आशक्त प्राणी एक मचली की समान इसमें पड़े और नक्र मगर यानि घड़याल और मगर कौन है जो उग्र शुभाब वाले हैं एक दूसरे को परिशान करते हैं ऐसे भी तो लोग हैं जो मारा आपने दुख से दुखी नहीं है दूसरे के सुख से दुखी अश्ताद शुपराण सुभ्यासर्ज बचणद्वयम्, परूपकाराय कुंळ्याय, पापाय परफिनन्, आचारी मान भावन है पताया के अठार पुराण में दूबात अश्ताद सुपराण सुव्यासर्ज बचणद्व員 इस दूबचत्णद्व दूसरे को सुख देंगे तो सुख प्राप पुआने, हम दुख देंगे तो दुख प्राप पुआने, सुख और दुख भजन यह से वा यह यही सोहर सुप्रीत कावो जीवन दू कहीं यह संतन की भजन यहा है सेवा यही है और यही हरी से प्रेंव की कसोती है क्यों से मन ने भजन भावना भी कर रहे हैं सेवा भी कर रहे हैं लेकिंगीर साथ वेश है है तो ये भजन अच्छा है भजन नहीं कर रहे हो कावव Zion दूखं यही संफन की दिए अपनी किशी वी क्रिया से किसी दूसरे सामने वाले कम्नी नहीं ऐसी रितीप, यही संतनकी में. इसे विहारी विहारन प्रसन होते हैं, और संतों की भक्तों की यह वास्तन में जो रिती है, यही कावु जीवन जो एक चीटी परियंत लिखाया ना बचन का शिद्धान को चीटी परियंत भी कावु को दुखावे नहीं इस जीवन में ये लख्यों नहीं कहते हैं महनभाव लोग ग्राजा महराजा हाती होडा से जाके चलते हैं और संत लोग चीटी चीटी बचाके चलते हैं संत चालें पाँ पाँ पैयां चीटी बचाएके और राजा महराजा हाती घुडा सजाएके तो हाती घुडा सजाएके चलते हैं लेकिन संत लोग भक्त लोग जिनको अपने इस जीवन की कल्यान की जिग्या साहे मन में एक एक फिरण एक एक सेकंड मिनट को देखते रहते हैं कि हे विहरी विहरेन हे श्वामजी विहरी मराज हमसे कोई अपराग नहीं बनता है क्योंको अपराग थोड़ा भी बनता है बहुत भजन को चौपट कर भजन में मन नहीं लगेगा हम किसी के मन को तुखाएंगे तो हम हमारा मन विहरी विहरेन के मन में यानि उनके चणों में नहीं लगे इसलिए तन से मन से अगर हम किसी के तन को कष्ट देंगे तो हमारा सरीर भी दुख पाए एक दिए हम किसी के मन को दुख देंगे तो हमारा मन दुख पाए यह जो है परिणाम सीधा सीधा जो भी हमारे जीवन में आता है ना, पहले जो किया था, अगर दुख आता है, तो पहले हमने किसी को तुख दिया, निजिक्रत करम भोग सब ध्राता, को नहीं दुख सुख करना, अपने निजी करमों का भोग भोगता है प्राणी, इसलिए अब की बार हमको बिलकुर साफधान रहना है, क योग व्यारी व्यारण ने करपा करके, यह मने से जनम दिया, और मने से जनम में भारत भूमी, इतने भी अवतार हैं, भारत भूमी होते हैं, और भारत भूमी में स्रोबनी, चारो धामों में, सब से श्रोबनी, ब्रिज धाम, ब्रिज मंडल, और ब्रिज मंडल में भी, ब श्रीधाम व्रंदावंग रजधानी व्रंदा विपिन बैकिसोर्यु राज करें सहेचरी नितनही काम कीवि की साइए यह राजधानी व्रंदावंग चिंजु इसको सामाने कोई सहर मत मान लेना इस बहुत करपा का बखान इस विद्धा से नहीं कर सकते हैं कितनी करपा है इस ब्रंदावन धाम का वास मिला जिहार जी महाराज के दर्सन मिले और श्वामी महाराज की उपासना में रशिक जनों का संग मिला, स्री निधवन राजु की स्रण मिली, गुरु रशिगों का संग मिला, ये करपा अनंत जन्मों में भी नहीं हुई थी, लेकिन इस करपा को समझ लेगे, जैसे बक्चा सोनी की डीर का मैं तो नहीं जानता है, उस प्रकार नहीं समझ ना है, करपा त सादक, सिद्ध, भ्योत, पहाँ, उमर कसूरी करपा नहीं सादक भी हो जाएं, सिद्ध भी हो जाएं, और हम करपा की याचनान करके, अपनी सिद्धताई के अपने भजन के एंकार में, अगर हो गए, तो करपा रुक जाएगे, बलो भ्यादी जी, करपा रुकती कैसे है, ह हम थोड़ा सा भजन किया, साधन किया, दर्शन कर रहें, परशन कर रहें, समझ रहें, कुछ बसकू समझ में आई, जड़ हमको एंकार हो गया, एंकार जा हुआ, क्रपा रोग गई, बलो भ्यादी जी, और क्रपा अगर चाबते हो, तो क्रपा की याक्षना करते रहो, देन सभी सुम्पर्दाय के स sort कते हैं, कि सर प्रथम भक्ति, संतन करशंगा, दूर सर इत्यमं करशंगा, सब सी प्रथम भक्ति, पहले भक्ति, श्रीफ भागवत जी में भी कहते हैं, स्रवड्भा में पिर्तनम, सब से पहले संतों की, सड़ों में बैटकी उनकी बचन सुनुए बचन सुनना सुईकार कर लिया, तो इस जीव का कल्यान होना ही होना है, कोई रोक नहीं सकता है, अगर संतों के श्रमों में बैठके बचन सुनने के लिए समय ही नहीं है, अत्वा सुर्धा ही नहीं है संतों में, तो अनंत जनम हो जाएं, फिर कल्यान नहीं होगा, यहां सी र नक्रमगर जीवा बहु बंदसी तो बहुत प्रकार के बहुत बंदस के जीव हैं मन बयार प्रेरे इसने अफंद पंदसी मन बयार बयार हवा मन रूपी हवा की प्रेना से मन बयार के प्रेना से मोह रूपी प्रेना में फसे हैं महरू भी प्रेणा, मन की प्रेणा, चंचल मन, जो आस्तिक मन जो संद्गुरुं के स्रणों में स्रणापन हो चुका है, वो मन अलप्रकार का होता है, यह संसारी मन हैं, वो अलप्रकार का है, मन बयार प्रे इस ने भम्हद भनशी, इस मन के कारण, मन की प्रेणा, अअभ ड़ स्याब, मन बयार प्रेर इस ने भंद भनशी, तो संसार, शमुद्र, मनश, मीन, नक्त्र, मक्त, जीब, बहो, बंसी, मन, बैयार, पेरेश, नेव, बंसी, इस तरीके से मारा है, लोब पिंजर, पिंजर क्या पिंजरा, लोब पिंजर, जो लोब है मन में, संसार के सफों का, कुंसा लोव भना चाहिए हमारी भीर्दय में ग्यारी व्यार के चंणार में मन लगे इस बात का लोव यह लोव, लिकन संसार के सुखों में रवण करने का लोव है तो लोव पिंजर तो वही पिंजर है वही भसाने वाला जाल है लोब ही मर जिया, मरने वाला और जीने, कभी जन्म लेता है, और कभी मरता है, बार बार जन्म लेना, बार बार मरना, किस कारण से लोग की कारण से, कौन सा लोग संसार से, ये संसार के सुख मिले हैं, ठाकुर की इच्छा से उनको उप्योग में लेओ, लेकिन इन सुखों में लीन मते हैं, एक होता लीन होना, लीन होना किसको कहते हैं वो ठाकुर का भजने ही नहीं करते हैं, इन में लीन रहते हमेजा इन सुखों को सुविकार करते हुए ठाकुर की क्रपा से जैसे जैसे आलप मात्रों सुविकार करते हुए लेकिन मन को विहारी विहार के चनार बिंदों में रखो प्राणत ना करते रहो हे प्यारे इन संसार के सुखों से हमको आप उपराम करिए। बहुत जलम बीत गए। इन संसार के सुखों में रमण करते करते हुमारे मन के प्यारों ही लड़ले इनसे उपराम करिए। पुलोब यारी जी तो लोब पिंजर लोभी मर जिया ये लोभी मरने और जीने वाले यानि जनम मरन के घंदा में पदारत चार घंद घंदी से चार पदारत धर्म अड़त काम इनी की चक्कत इनी की चाहना में और बिना हरी की कृपा के ये चारो पदारत भी सुख देने वाले नहीं होते हैं संसार के सुख भी है चाहे करम ही करे ये जीव लेकिन संसार के सुखो और दुखों का परणाम शरूप ये सब कुछ हरी के हाद में है पदारत चार कंद खंद सी दे स्री हर्दास दे जीव पार भई जी कही रही जर्न आनन्द से एक स्रीश्वामी भगवत रशिदी महराज का पद है जासों सपरस चाहिए तासों अपरस नित जिससे बरावट इस परस चाहिए उससे तो तुम जो है दूर दूर भग रहे हो जासों सपरस चाहिए तासों अपरस नित जिससे दूर रहना चाहिए उसमें तो हमारा मन चुभा हुआ है और जिसके संग हमेशा रहना चाहिए उससे दूर भग रहे है हमेशा रहना चाहिए संघ गुरू आच्य वाणी भजन साथना वीहरी घहरन का चिंतन इसमें हमेशा रहन को रवण करना चाहिए लेकिन हम रवण क्या करते हैं संसार की सुखों में इनी camera खरचाओं में थोड़ी वो चरचा ठाकूर की सुनी भजन किया फिर मन उसी मुई देखो सही आप लोग आगे भिएर जी महराज कृपा करेंगे तो ये टेली बीजन इतनी बुरी बला है ये मॉबाईल इतनी बड़ी बला है किस मॉबाईल ने किस मॉबाईल से सार्तक्ता भी है तुँ आज तुम बढ़ सकता है जो सत्शंग सुन देपे हो यह मोगाईल के माधिन देज़, तो कितना सदेप्योग है, लेकिन इसका दुरुप्योग इतना जवर्दस्त है, महरा दुरुप्योग ज्यादा, हैं, ठाकुर की चर्चा सुने, सत्संद सुने, हैं, ऐसे उप्योग में ले, और जरूरी-जरूरी कामकारज की वात नहीं, उ अब हमारे पास समय तो बढ़ा चित है, मरना तो सब को भया, मरना सब को है, अब चाटेली विजन देखिले हो, और चाहरी का बढ़ा, यह समझ में धीरे-धीरे उनकी क्रपा से अपने मन को हमको सुकेड़ना, एकदम बात नहीं बनेगी, बहुत लोग यह सूच रहे होंग बेटा-बेटी, यह तो बड़ा कठन काम है, धीरे-धीरे बात बनेगी, समझा सम्झा के इस मन होगा, लेकिल यह करना पड़ेगा, अगर भक्ति की और अपने कल्याण की गर्जे है, तो करना ही पड़ेगा, लोग यहरी जी, ऐसे अपने मन को नित्रल करना है, कि हमको और पर है कि कोई भी चीज़ न देख रहे हैं, हमको वो बस को देख रहे हैं, जो हमारी भक्ति में सहायत है, बात को, मान लीजिए, तुमने एक कढ़ाई भरके दूदे खटा कर लिया, और उसमें मीठा भी डाल दिया, और चावल भी डाल दिया, वो खीर बनके तयार हो रही ह अगर किसी कारण से दिस डल गया, तो पूरा कढ़ाई का दूद जहर बन जाए, पूरी कढ़ाई का दूद जहर बन जाए, यह उधारन से समझ रहे हो न, इसलिए तुम भजन कर रहे हो, साधना कर रहे हो, छे महीना का सत्संग और थोड़े ही देर का कुसंग, छे महीना के सत्संग को चोपट उलाते हैं, तो यह तेलिवीजन के रूप में, और मोबायल के रूप में, सद्विप्योग न करके इनका रूप्योग करते हैं, जहर हमाई साथी, हम त्रंथ अम्रत, यानि त्रंथ दूद पीते हैं, अम्र जिसने पी लिया, अथवा अम्रत एखटा कर लिया, कहें रहीं, उत्तम प्रकृति का करिशकत कुसंग, और चंदन विस ब्यापत नहीं, लप्टे रहत भुजंग, यह उत्तम प्रकृति हो जाती है, जब तक दूदे, दहिये, घीये, जब तक उसमें जहर की थोड़ी बू देओ, वो जहर नहीं बनेगा, वो अम्रत ही रहे, लेकिन दूद में, दही में, और धी में यह अन्यन पदारतें, इसमें तुमने जहर थोड़ा भी डाल दिया, वो जहर ही बन जाए, इसलिए हमको अम्रत बनने की कोशिज करनी है, अम्रत बनने की कब बनोगी अम्रत, बिटा, ये जो है, मुश्कल से जनम प्राप्त हुआ, और जनम प्राप्त होने के साथ साथ, ब्रन्दावन धाम प्राप्त हुआ, स्वामी जी की करपा प्राप्त हुआ, इस करपा का ठकाना नहीं है, तुम्हारे उपर बहुत बड़ी करपा है, लेकिन इस अठकाव को, ज जासुों सपरसचाए तासुों आपरस नित। जासुब पूप चैनल और जासुब चुब गोचित। तासुं चुवगोचित भई बिपरीत बुद्धी अव्च यह हमारा चित तो संसार के विशयों में चला जाता बुद्धी बुद्धि कैसी हो जाती है विपरीत संसार में मन जाती है असन बसन आचार कनक कामन राचे सब फिर असन में यानि बढ़िया बढ़िया बूचन सानिक अगर कुछ नमक कम हुगा कुछ फटकार दिया हमको नहीं घाना दूर भेंग दिया ऐसे सुभाब को बदलना है कि अधेशा ठागुल की प्रता से देशा समय पे भोगलग की प्रसाथ को ने मिल्यास में संतूष करते हैं शुभाब को असन वशन और कपड़ा लगते हैं भक्तों का जीवन संसारियों से अलग हो ठीक है खूब संदर संदर कपड़ा प्यारों लेकिन फिर भी भक्तों को बह पहनने में भी मन जाता है तुमने कभी देखा हो अच्छे कपड़ा पहनने में अच्छा मतलब जितना संसार के शौक करेंगे तो मन उसे शौक में और तुम अपने मन का अनुभव करो वह एंकार बनता है अच्छे कपड़ा पहनने से ज्यादा चमकीले ज्यादा कीमती कप सब्सक्राइब करते हैं जितना सुन्दरता के कपड़ा जितने गहने जवारा जितना मूल खीमती चीज रखेंगे शादूसंद क्यों राजा महराजा पने को छोड़ के इतनी भी आचायरों के तुमने चरितने सुने स्री भ्यारिंदेगी महराज आज आज उन सब को छोड़ पहनते लेकिन हम लोग जो है चलतो रहें लेकिन जो पूरी बात है उनकी पूरी बात को सब्सक्राइब महराज तो होगा क्या मान लीजिए सुन्दर कपड़ा भी पहनते अच्छे-च्छे और इस बैभव के बीच में भी रहते हैं क्या तो एक काम करना बैभव के बीच मे अधर रहते हुए अपने आपको इनसे उपराम उठाना उपराम करना है जैसे बताया के गोड़े ही गोड़ों में बरत रहे हैं ऐसा जनको ज्ञान हो जाता है कि हम अलग हैं और यह सरीर अलग है यह सरीर अलग है और शरीर ही संसार है और हम अलग है अजो नित्य सास्ट वयंग प्राणों नहन्यते हन्यमानिय शरीरे यह आत्मा है, आत्मा, सैच्री भाव, तो हमारा जो सैच्री भाव से भाव एक भूके व्यारी वहन का चिंतन करना है, यह हमारा नजी सरूप है, और यह सरीर तो हमको मिला है, यह तो एक मकाम सक्ष है, यह तो यही रह जाएगा, हम सरीर नहीं है, सरीर मेरा नहीं है, सरीर मेर लिए यह सूत्र जिनकी हिर्दाय में ब्राज गया वो कैसी इस्तिती में रहते हुए उनको संसार का आवरण और यहां का जो है किसी तरीके का यह वासनाएं ब्यात नहीं करें लेकिन आदर्स जीवन के लिए हमको यहां की नाना प्रकार के उनसे भी ऊपर उठाना एक उपर हेल में डोपते हैं डोपते हैं और कोई उपर उठा रही है कोई ब्रिले होती है डाजैसे सरी अंब्रे जी ़िCr neste advismede कहा पूरी दुनिया के राजा के पूरी दुनिया के राजा होते हुए, उनके सोरानिया थी, राजा होते हुए, चक्रपरती संब्राट होते हुए, वो अपने को राजा ही नहीं माते हुए, अपने हाथ से रूटी बनाना ठापर का भूग लगाना अपने शरीर के लिए, इतने ही नोकर चाकर सारे चक्रपरत क्यों कि है ठाकुर मुझे आप राजा मानआजे में मत डाल देना मुझे बार-बार ज्लम की चक्टर मत नहीं न ना मैं तो एक सबसे आपका छूटा सीवु health को समाल रहे ठाकुर के पूरे राजापने को समाल रहे दें लेकिन राजा नहीं हूं प्रभो मुझे राजा मत माल लेना मैं तो आपका सबसे छुटा दास हुए ठाकुर रीज गे सारी विवस्ता ठाकुर ने अपने द्वारा सभारी तुम भजन करो राजी को भी समारते थे लेकिन चक्रप्रती सम्राट होते हुए स्वेम भजन परायंड रहते थे भूलो भियरी जी उखे श्री अम्रीज जी की अधा आपनों वगन सुनी हो नहीं है कि इस तरी के साथ है हमको इस जीवन में इस तरी के सेल पर है तो महराज बूले असन बसन आचारक नपकामनी राचे सब तो नड़ा प्रकार के संसार के सुखों में अगर मन रचा रहेग तो व्यारी व्यार का चुंतर बहुंसे करें इसलिए उनसे कृपा मनाते हुए यह तुमको दवा बताई देए कि भाया कोई बानिक नहीं बन रहा है भूजा ना उनसे कृपा मना प्रांतना करो यह महराज जीतो समझ में हमारी में आ गई कि हमारा मन इन विश्वों से उप्राम होना चाहिए लेकन ही उप्राम होगा आपकी कृपा से हमारे बसकी नहीं है महराज उनसे प्रांतना करने है आपकी कृपा से होगा भगवत रसिक अनन्य अस्वर्दा जासुं पते तो होई गिर्परे परंपद हूं से जासुं महाराज, भगवत रसिक अनन्य करे अस्वर्दा जासुं पते तो होई गिर्परे परंपद हूं से जासुं। महाराज, बूले, गवे जुर्शिक अन दिन्मां relevant। वो शंचार की होई है। उनकी पेंचान होई। अश्वर्दा अमाने होई नहीं करना। तो अगर हम लोग अपनी चलाओ गैल पहंचानी जो हरी भक्त हैं, भक्त रहें संसार में हरी इच्छा को जाएं, संसार में रहते जरूर हैं, लेकिन हरी इच्छा को समझ समझ के उसमें रहते हैं, अपने आपको संसार में लीन नहीं करते हैं, लगते ऐसे कि संसार में लीन है लेकि लीन नहीं होते हैं, संसार की सेवा मान के सेवा पराण रहते हैं, लेकि लीन नहीं होते हैं, और लीन होते हैं व्यारी व्यारिन के दिहान चेने नहीं होते हैं, तो महराज बोले, भगवत रसिक अनन्ने, करें अस्परधा जासों, पतित होई गिर परहे परंपद हूते सब्सक्राइब नहीं करते हैं कई लोग अरे भाई यह तो बहुत मोजबिलास होना है सब जगट पूरते हैं कोई जाजन में भी कुम रहे हैं वहां भी जा रहे हैं आपके रिष्टेदारी में कबड़ा सनमान हो रहा है हरी वक्तों को सापधान रहना चाहिए हमको सुपड के लेना चाहिए कम से कम बिव Ар रहार में हम को ह inhale ने डेंदा चाहिए व्यवार भी एसा करना चाहिए जिसमें हमारा साधन खराब नहीं हो हमारे भजजन ध्यान का टाइम है वी टाइम हमको कहीं जाना पड़ रहा है तो टाइम निखाल के वहां भज़न करना ही क्रón लुग मूल में तो हमारा यह रहस है विभार के कारण हमारा भजन खराब हो गया तो यह बिवार किसका यह सब समय तो करें असपरदाजासों महाराज बोली रशिक नन्यों की पहचान होती है वक्तों की यह संसारी लोगों की होड़ रही करते हैं अपने आपको अलग माल लेत हैं इनके बीच में रहते हुए पताया ना सब ते न्यारे और सब के यारे ऐसा माल लेते हैं अपने आपके यारे भी रहते हैं कुछ अल्पमात्र वेवार भी नहवाते हैं लेकिन अपने आपको सबसे न्यारे रखते हैं अंत्यकर्ण में चिंतन करते रहते हैं ते व्यार आप हमारे हो और हम आपके हैं तन यानि विछुन्ने की आन है हम आपसे नहीं मिशने हम आपकी सक्षिय हैं सहच नहीं है अंग संग नहीं सहच हैं शदा आपकी संग रहते हैं बोलो विहरी जी शब के अंदर प्राणी मात्र के अंदर ऐसा भाव रखो मेरे विहरी विहरी तो तो गटगट हो कि था थापड केते हैं ज्री व्यारिंदेजी महाराज की पचन करें. जब घड़े जब करें मेरी प्राण नात ही षागान है, मेरी व्यारी व्यारे नहीं, स्वामीजियी ही घ्राजमान है. तो मैं गड़े किसे करूँ जब होता है, जब हम जो है कही हिंकार होता है हमको ना स्वार्थ होता है फिर द्वेस होता है मान लिजिए किसी से मन नहीं मिल रहा है उसकी क्रिया अलग है हमारी क्रिया अलग है उससे द्वेस न करके उसका संध नहीं करना है बाकी द्वेस भी नहीं है नुटे रहें नुट करें भजेल में यंत्र प्रमारों किजिई भांन यियुद्र उम्सें युद्द करते हों हमारे में कोई सही नहीं करना हैं लेकिन थोड़ा सा updates a बढ़ते हैं उनसे सबल तेंज्यारे सबके प्यारे उसे नियारे प्रम्प ओस से तरीके कोई साईज का बीटा स्रीलात किसी दहीं महरेजमिरमान किया है कोई साईज का बीटा और धगन की हात पर गयों तो वहां से कैसी निकले वहां से निकले कि ऐसा लगया कि उनके संग मिल लों का ऐसा भाव लेकिन अपने मन को बिल्कुल उनसे अलग रखे जब दापर है जब निकल जाए गुलो जैरी जी जैसे साहुकार का बेटा ठगन की हाथ पर जाए तो बेटा को चाहिए उनमें मिल जाए कुछ समय ऐसा लगे गहाँ और जब दापर पड़ा पड़ निकल लिया अपने में यह लग किसी देंगे तो इसी प्रकार बिहारीदा जागत रहो चोड चुगल में बास हे बिहारीदासो तुम लोग जागते रहो तुम्हारा भी चोर और चुगलों के बीच में बास है अगर तुमको हरी की भक्ती और अपने सैच्वी भाव से भावित होने की गर्ज है तो तुम तो जो है अपने सरू को जिनोंने पैंचान लिया तुम्हारा भात चोर और चुगलों के बीच में है इसलिए तुम जागते रहो बिहारीदास जागत रहो चोर चुगल में बास भुशबुश मुशबुश मुशबुश मुक रही तु सोवए कहें बिस बास बड़े बूले जो है जो बच्चे लोग जो द्रास्टिक प्रकार के होते हैं हमने तो ते कव कही तु भजन मत करा है अरे तुम्हारे में काजे मैंने इतनों कमायो मैंने कच्छू न देखे अपनों सरीर हमने देखे और मैं ठाकुर जी को भजन न करे हो बालक क्या करेंगे तो हमको ते काकम आय की दर दी हो तो होने कही तो तो वो मुकर रहे हैं उनके लिए पूरा जीवन लगा दिया अब भूम कर रहे हैं ये संसार स्वार्ति है इसलिए सांव धान रहो तो कौनि के भरुस्ते सो राए है अपना काम बना दे बुलो व्यारी जी, तो महराज बोले, भगवत रशिक अनन्य करें अस्परदातासों, पतित होई गिरपरें पदम पदूते जासों, तो इन संसारियों की होड नहीं करता है, इनका मत अलग होता है, उनके बीच में रहते हुए भी अपने आपको अलग जासों, पतित होई गि जिनका जो है, संग अच्छा नहीं, जो बहुत आगे बढ़ते बढ़ते भी गिरज्याती, पतित होई गिरपरें परमपद भूते जासों, परमपद यानि मुक्ति तक भी बताया, मुक्ति और जो है, स्वरगादिक के सुख, स्वरगादिक यहां तक भी किसी हो जाता है, फिर भी हरी की निश्काम भक्ति, अनन्य भक्ति नहीं करी, तो वहां से भी मुक्ति मिलने के बाद ही, स्वरगादिक के बढ़ के सुख मिलने के बाद ही, इस जीव को गिरना पड़ता है, उन्हें मनुश बनना पड़ता है, या और कोई प्ला मुडा बनना पड़ता है, ल या विहरजी महराज का और स्रीधाम रंदावन जू का आस्र है इसकी तो प्रसंसा कर भी नहीं से तो इस तरीके से हम को जो है कहें सियरदात ते जीव पारवय जे गहरे चरण आनंद नंग सी उपद है जो आनंद कंद स्री विहरी विहरन के चरणार विंदों को जिन्होंने पकड़ लिया है वही जीव पारों और जो नाना प्रकार के सुख सुर्दाओं को यानि स्वर्गादिक के सुखों को या मुक्ति सुख को इनको चा रहे हैं चाहा मुक्ति वैकुंट की इनको नाहीं अधिकार सुर्गादिक की चाह और स्वामी जी की रश्देश को भी चाते हैं तो भहत्रशिधेश विह माराज बूले उनका इस देश में भीखार नहीं है जहां मुक्ति-वैकुंट की तिनको नहीं इनका लिखार नहीं ये परम बस्तू है नित्वस्तू है ये तो स्वामी जी की स्वामी का अवलम और अनन्य भाव से चिंतन करते हुए उनका चड़ों में आश्राय तब यह वस्ति प्राप्त होती है, लोगहरी जो, इस तरीके से आशायर जाना है, हम से रहे पुर से नहाया, इसलिए भाईया इस समझ कुछ हदे में बैठा के अपने भजन परायन स्वाम और यह वहरी माहराज की नाम जाप उसका चिंतन करना यह पर्म नहीं हो问नानों किसी का भिया कोई था मोशला Fields मrum हो में हो के लिवाज शेया, परम में का fanat गारे है यह होे भात मिटा कोई कुछ ना चाहें, कुछ सबते हैं. मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहादी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहादी सवसुख सागर रूप उजागर सवसुख सागर रूप उजागर अंग संग प्रितम प्यारी प्यारी अंग संग प्रितम प्यारी प्यारी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहारी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहादी स्रीब्रंदाबन गनवने कुंज में स्रीब्रंदाबन गनवने कुंज में केले करत भुज चारी चारी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहारी स्री बिहारी बिहारिन दास लडाव जीवन प्रान हमारी हमारी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहारी मन मेरे भजले श्रीकुंज बिहारी जे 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 श्रीनिधवन राज जे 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 श्रीनिधवन राज गौर श्याम को आति सुखदाई गौर श्याम को आति सुखदाई शब विधिकरत दुन की काज जै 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 स्री निल्वन राज महारूप रस रास छबीले अद वुत जा में प्रेम समाज जै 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 स्री निल्वन राज जै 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 स्री निल्वन राज कुझ्य बिहारिन प्रान प्यारी कुझ्य बिहारिन प्रान प्यारी कुझ्य बिहारिन ललत रस कुबर कुझ्य बिहारिन ललत रस कुबर तुम ही को है अमरी लाज जै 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 स्री निल्वन राज की जै रही जै मैं लेत्य बिहार निरंतर काम कानी कहिए कहिए दुवन राज की जै रही जै रही जै श्री हरिदास सुभायक अंग संग और काम चहिए चहिए श्री निदुवन राज की जै रही जै कुझ बिहार नप्राण प्यारी नप्रान प्यारी पुम अगे उम अगे दुल रही जै रही जै स्रीन्य दुवन राज की जे रही स्री व्यारी जूम राज की स्रीश्वामी जूम राज की तरी ब्रंदावन चन्यू की स्री निदुवन राज की आज की आनन्द की ज्ये श्रीश्वामी ज्ये श्मीराभवन की बबब जिमराग